Hello friends, ETH मापका स्वागत है दोस्तो जब हम महाभाद की बात करते हैं तब हमारे दिमाग में महाभाद के सभी योदा आते हैं और उनके किये कारे आते हैं मामा शक्रनी से लेकर भगवान क्रिशन तक महाभाद में सभी पातर अपने अपने एक पहली थी और सब पहलीयां एक एक करके महाभाद युद के उन सतारा दिनों में हुए नर संगार में उजागर हुई और आज हम आपको बताएंगे कि महाभाद युद में शिरी क्रिशन अचानक कर्ण को देकर क्यूं भागे थे ये बात उस दिन की है जब विश्यम पितामा अपनी मृत्ती शेयर पर लेटे हुए थे पांड़ो को पितामा को खो देने का डर था और कोर्वो को अपनी हार का डर सतारा था तब ही अंगराज कर्ण कोर्वो के सेना पती के रूप में युद में आते हैं कर्ण के युदक शेतर में आते ही पांड़ो की सेना में हाहा कर मच गया और दूसरी तरफ ज्रोनाचारे ने भी अपने आस्तरों शेस्तरों से तभाई मचा दी और पांड़ो को जतला दिया कि हम युद अवश्य जीतेंगे युदक शेतर में कोर्वो का फलड़ा भारी हो गया और पांड़ो गवराने लगे तब अंगराज करन मंतर उचारन से भगवान इंदर से प्राप्त आस्तर का आहावान करते हैं जब शीरी कृष्य ने देखा कि अंगराज उस अचुक अस्तर का आहावन कर रहे हैं तब शीरी कृष्य अपने रत को दक्षन की और ले गए शीरी कृष्य बहुत परिशान मेजर आ रहे थे और अर्जों ने शीरी कृष्य से पूछा ये मादव यूदक शेतर से आपने रत को क्यों बगालाए और आप इतना परिशान क्यों हैं तब केश्व मुस्करा कर बोलते हैं प्रिये हरजुन मैं तुम्हें खोना नहीं चाता था और रत को मैं दक्षिन दिशा की और ले आया क्योंकि देवराज इंदर ने करन को एक ऐस अच्छुक अस्तर दिया है जिसकी कोई गाट नहीं उसी अस्तर का प्रियोग अंगराज दोंपर खरने जा रहा था और फिर अरजुन निडर होकर दक्षिन दिशा से युद लगने लगे दोस्तों अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मादव ने इंदर अस्तर क को कैसे विफल किया यदि वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक कमेंट शेर और सब्सक्राइब करता ना बूले जाहिन जाह भारत